बार बार फील्डिंग परिवर्तन करके भी नहीं रोक पाए सूर्या की तूफानी पारी। आज विराट कोहली भी हो गए suryakumaryadav के मुरीद। सूर्या ने ऐसा रच दिया इतिहास, सोशल मीडिया पर ट्रेंड करने लगा नाम। AB de Villiers से लेकर कोहली तक आज पूरी दुनिया ने माना सूर्या का लोहा। अद्भुत, अकल्पनीय, अद्वितीय है suryakumaryadav। शिखर पर है सूर्या का ताप, ये हम नहीं बल्कि दुनिया कह रही है। सूर्या के हर शॉट के बाद गेंदबाज खड़ा होकर सोच रहा था, अब कहाँ बॉल डालूं, हर तरफ तो कूट रहा है। भारत का सूरज आज क्रिकेट के मैदान पर ऐसा चमका कि गेंदबाजों का दिमाग चकरा गया। बार बार फील्डिंग में परिवर्तन किया जा रहा था, लेकिन सूर्या परिवर्तन होने के बावजूद भी गेम को आसमान तक पहुंचा देता था। ये कमाल देखकर हर कोई आज दंग रह गया। सूर्या की तारीफ करते हुए विराट कोहली भी शांत नहीं रहे। उन्होंने दिल छूने वाली तस्वीर सोशल मीडिया पर शेयर की। जैसे ही विराट कोहली ने शेयर की, उधर AB de Villiers और suryakumaryadav का एक साथ वीडियो बनकर सोशल मीडिया पर वायरल किया जाने लगा। आज का जितना रोचक मैच था, उससे ज्यादा रोचक suryakumaryadav की तूफानी पारी, जिसको देखकर हर कोई दंग रह गया। जी हाँ, ये सूर्या जो फील्ड पर उतरते हैं रनों की बौछार कर देते हैं। suryakumaryadav के लिए साल 2022 अब तक बेहतरीन साबित हुआ। t20worldcup के एक मुकाबले में उन्होंने रविवार को जिम्बाब्वे के खिलाफ नाबाद इकसठ रन बनाए। ये उनका नौवां अर्धशतक है। इसी के साथ उनके 1000 रन भी पूरे हो चुके हैं। इससे पहले कोई भी भारतीय बल्लेबाज टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में एक साल में 1000 रन नहीं बना पाया। मैच में भारत ने पहले खेलते हुए 5 विकेट पर 186 रन बनाए। suryakumaryadav ने मैच में ताबड़तोड़ पारी खेली। उन्होंने 25 गेंदों पर 244 के स्ट्राइक रेट से नाबाद 61 रन बनाए, 6 चौका और 4 छक्का जड़ा। उन्हीं की पारी के चलते भारत ने अंतिम 5 ओवर में उन्यासी रन बनाए। ये उनका मौजूदा t20worldcup का तीसरा अर्धशतक है। इससे पहले उन्होंने नीदरलैंड के खिलाफ नाबाद 51 और साउथ अफ्रीका के खिलाफ 68 रन बनाए थे। विराट कोहली भी भारत की ओर से 3 अर्धशतक जड़ चुके हैं। राहुल भी दो फिफ्टी लगा चुके हैं। 2022 की बात की जाए तो suryakumaryadav ने अब तक टी ट्वेंटी इंटरनेशनल की 28 पारियों में 45 की औसत से 1026 रन बनाए। एक शतक और 9 अर्धशतक है, यानी 10 बार 50 से ज्यादा रन की पारी खेली, जबकि स्ट्राइक रेट 187 है। 93 चौके और 59 छक्के चढ़े। अन्य कोई अब तक 1000 रन के आंकड़े तक नहीं पहुंच सका। हालांकि पाकिस्तान के विकेट कीपर बल्लेबाज उनके पीछे पड़ गए। उन्होंने अब तक 23 पारियों में 46 रन की औसत से 924 रन बनाए, 9 अर्धशतक लगाए। स्ट्राइक रेट 123 का है। भारत और पाकिस्तान दोनों t20worldcup के सेमीफाइनल में पहुंच गए। ऐसे में रिजवान के पास 1000 रन पूरा करने का मौका है। 2022 में 1000 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल रन बनाने वाले पहले बल्लेबाज suryakumaryadav बने। suryakumaryadav 2022 में 1000 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल रन बनाने वाले बल्लेबाज बने तो दुनिया में उनकी तारीफें होने लगी। एक कैलेंडर ईयर में ऐसा करने वाले दुनिया के दूसरे बल्लेबाज है। मोहम्मद रिजवान ने 2021 में 1326 रन बनाए थे। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में एक साल में 1000 रन बनाने की बात करें तो suryakumaryadav ओवरऑल दुनिया के सिर्फ दूसरे बल्लेबाज है। सबसे ज्यादा रन बनाने का रिकॉर्ड रिजवान के नाम है। उन्होंने 2021 में 26 पारियों में 1326 रन जड़े, एक शतक और 12 अर्धशतक भी ठोका था।
surya kumar yadav ने पारी का आखिरी ओवर करने आए रिचर्ड नगारवा की गेंदों की जमकर कुटाई कर दी। इस ओवर में दो छक्के और एक चौका जड़ा, जबकि ओवर की चार गेंदों का ही उन्होंने सामना किया था। नगारवा की पहली गेंद नो बॉल रही, जबकि ऑफिशियल पहली गेंद पर हार्दिक पांड्या को स्कोर नहीं कर सके। दूसरी गेंद पर हार्दिक पांड्या आउट हो गए तो नगारवा ने एक और वाइड कर दी, जिस पर नए बल्लेबाज अक्षर पटेल ने दौड़कर सिंगल लिया। अब सूर्या के पास स्ट्राइक थी, जो कि उनचास रन पर खेल रहे थे। उन्होंने डीप बैकवर्ड स्क्वायर पर छक्का उड़ाते हुए हाफ सेंचुरी पूरी की तो अगली गेंद पर दो रन चुराए। पांचवी गेंद को एक बार फिर सूर्या ने चार रन के लिए बाउंड्री पार कराई तो आखिरी गेंद को छह रनों के लिए हवाई यात्रा पर भेज दिया। इसी तरह ओवर में कुल 21 रन बने और भारत पहुंच गया एक सौ छियासी के रन स्कोर पर।